subscribe to our channel by clicking the subscribe button click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel now see question 29 ये भी एक different question था set 2 के अंदर question है if a is equal to 2 3 10 4 minus 6 5 6 9 9 minus 20 ये आपको एक matrix इलिए a आपको a inverse निकालना है और उसके बाद a inverse को use करके solve करना है given equations को like this तो सबसे पहले यहां पर a inverse निकालते हैं तो a inverse के लिए मैं सबसे पहले यहां पर modulus of a यहां पर calculate करूँगा तो modulus of a हमारा क्या आ जाएगा this is 2 3 10 4 minus 6 5 and 6 9 minus 20 ये आ जाएगा तो सबसे पहले इसे r1 के खोलता हूं तो 2 2 के bracket में माइनस 6 की माइनस 20 में होगी 120 and then माइनस के 90 45 आ जाएगा 925 then minus 3 फिर bracket के अंदर minus 20 की 4 में होगी तो minus 80 6 के 5 में होगी minus 30 इसके बाद plus 10 और फिर bracket में 9 की 4 में होगी 36 प्लस 6 की 6 में होगी minus के sign के साथ और एक और minus बीच में आएगा तो plus हो जाएगा ये 36 से आ जाएगा अब आप देखिए 120 में से जब आप 45 को minus करेंगी तो आपको कितना मिलेगा यहाँ पर 75 75 की 2 से करेंगे 150 उसके बाद minus 80 minus 30 minus 110 और 3 में जब करेंगे minus 3 है तो plus हो जाएगा plus 3 3 0 आ जाएगा उसके बाद 36 और 36 72 है 72 की 10 में करेंगे 7 2 0 आ जाएगा एड कराईए यहाँ पर then 2 3 5 5 5 10 carry 1 then 7 3 1 2 0 0 यहाँ पर modulus of a की value आए जोके 0 के equal नहीं है therefore a inverse exist a inverse exist करेंगा अब आप यहाँ पर क्या करेंगे add joint निकाल लेंगे add joint निकालने के लिए यहाँ पर आपको co factors निकालने होंगे तो co factors मैं यहाँ पर जो है direct ही यहाँ पर मैं add joint निकाल देता हूं तो add joint निकालने के लिए सबसे पहले आपको co factors निकालने होंगे co factors निकालने के लिए a11 a12 a13 आप निकालेंगे उसके बाद a21 a22 और a23 की value आप निकालेंगे then a31 a33 a32 और a33 यहाँ निकाल लिए और फिर क्या कराएंगे इसका transpose कराएंगे तो आपको add joint of a add joint of a आपको मिल जाएगा add joint of a क्या पर क्या हो जाएगा add joint of a एक matrix होगी जहाँ पर a11 a21 और a13 को इस तरह से लिखेंगे फिर a21 यह 12 था और यह 13 then a22 और a23 इस तरह से then a31 और a32 और a33 इस तरह से आप रेंच करेंगे तो आपको add joint मिल जाएगा तो मैं यहाँ पर डारेक जो है add joint आपको बता रहा हूँ तो add joint जो है यहाँ पर आ जाएगा add joint of a add joint of a जब आप निकालेंगे तो आपको यहाँ पर 75 जो है ए 111 की value मिलेगी उसके बाद next value आपको 1110 मिलेगी next value आपको 72 the next 150 75 माइनस 100 यह values आपको मिल जाएंगे जो मैंने already जो है calculate की भी है जह values आप direct use कर सकते है दिन 0 दिन माइनस 24 यह आपका add joint of a आ गया और a inverse निकालने के लिए आप क्या करेंगे 1 by यहाँ पर a को add joint of a से याणि determinant of a को add joint of a से multiply कराएंगे तो 1200 then 75 150 75 110 minus 1100 then 30 72 0 minus 24 यह आपको ए इंवर्स मिल गया अब जो given equations है उननी equations को देखिए तो from the given equations आप यहाँ पर जो है given equations क्या है now given equations are given equations are given equations को अगर आप देखें तो यह है 2 by x plus 3 by y plus 10 by z is equal to 2 2 by x plus 3 by y plus 10 by z is equal to 2 यह आपको given है the next step 4 by x minus 6 by y और 5 by z तो 4 minus 6 5 equal to 5 यहाँ पर x x plus यहाँ y plus z यह आपको next देवी है और next जो है आपकी यह है 6 9 minus 20 minus 4 6 9 minus 20 minus 4 तो यहाँ पर x है यहाँ पर y है और यहाँ z है तो यहाँ से आप देखें यहाँ से आप लिख सकने हैं कि a यहाँ पर क्या हो जाएगा a is equal to आ जाएगा 2 3 10 उसके बाद 4 minus 6 5 और 6 9 minus 20 यहाँ पर b जो है आप लिखेंगे वो आ जाएगा 1 by x 1 by y 1 by z और यहाँ पर जो c आ जाएगा c constant matrices जो हो जाएगी 2 5 constant matrix 2 5 minus 4 आ जाएगी अब यहाँ पर आप देखें यह जो a आपको given है यही तो a आपने inverse निकाला था देखें यह जो matrix है आपकी given matrix 2 3 10 4 minus 6 5 6 9 minus 20 same to same आपकी यहाँ पर आ रही है matrix तो therefore since यहाँ लिखेंगे since a into b is equal to c होता है यहाँ पर तो b जो हो जाएगा वो a inverse c के आ जाएगा तो यहाँ पर b matrix जो है यानिके 1 by x plus upon 1 by y and 1 by z यह जो आ जाएगी a inverse c c यहाँ पर कितनी है मैं यहाँ पर c दिख देता हूं this is 2 5 10 2 5 minus 4 this is not 10 it is minus 4 और उसके बाद हम a inverse जो के कितना था 1 by 1200 और अब a inverse की हम यहाँ पर value रखेंगे जो के आ जाएगी 75, 150, 75 75, the next row जो थी 110 minus 130 उसके बाद जो next row है last वाली row वो है 72, 0 minus 24 आप दोनों product आप करा दीजे दोनों matrices का product तो यह जो आ जाएगा 75 की 2 में करेंगे 150 155 की 5 में करेंगे तो 750 ही आ जाएगा और 75 की minus 4 में करेंगे तो आपको यहाँ पर क्या मिलेगा plus minus का 300 ही आपको मिल जाएगा similarly 100 की 2 में करेंगे तो 2 to 0 then minus के 500 then minus के 30 की minus 4 में जबाब करेंगे तो minus का 1200 आएगा then 72 की 2 में करेंगे तो 2 to the 4 and then 144 then 0 आएगा और 24 की 4 में कराएगे तो यह plus की value आएगी 4 for the 16 carry 14 to the 8 and then 9 तो यह 96 आ गई value आपकी plus के साथ अब यहाँ पर further आप और कराएगे तो आपको यहाँ पर क्या मिलेगा 1 by 200 यह आपको मिल जाएगे 1 by x 1 by y और 1 by z की values 150 and 750 यहाँ पर कितना आजाएगा यह आपको मिलेगा 900 जिसमें से 300 माइनस कराएगे तो 600 अब इसके बाद 1200 and 500 यहाँ पर 70 100 आएगा माइनस का जिसमें 220 को आप माइनस कराएगे तो आपको क्या मिलेगा 1480 यह आपको मिल जाएगा then 144 and 96 तो यहाँ पर 660 carry 1 and then यह आजाएगा 240 अब आप यहाँ पर क्या करेंगे simply 1 by x की value क्या आजाएगे 600 by 1200 1 by y की value क्या आएगी 1480 by 1200 1 by z की value क्या आजाएगी 240 by 1200 यहाँ पर आप थोड़ा simplify हम कराएगे 0 से 0 cancel then 60 यह 2 आएगा तो x की value यहाँ पर 2 आगए then यहाँ 0 से 0 cancel हो जाएगा उसके बाद आप क्या करेंगे यहाँ पर आप 4 से divide कराएगे तो 4 30 यहाँ 4 से divide कराएगे 4 3 and then इसके बाद 2 यह आजाएगा y की value जो आजाएगी this is 30 upon me 37 और इसके बाद z की value जो आजाएगी 0 से 0 cancel 12 2 जा and then 12 10 जा z की value 5 आजाएगी कर दो आजाएगी